हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. तो शुरुआत करते हैं हमारे दंगल DIAMOND TEST SERIES के दंगल टेस्ट, दंगल पहले टेस्ट की, और इसमें हम टॉपिक करने, कवर करने वाले इलेवंथ का पार्ट। तो शुरुआत करते हैं हमारे सेक्शन ए की। सेक्शन ए में हमारा पहला क्वेश्चन है। तो फर्स्ट क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ पे दिया हुआ है कि एक एसर्शन दिया हुआ है, ए क्रॉस बी और ए प्लस बी के बीच का एंगल जो है वो 90 होता है, ठीक है। तो बिल्कुल ये तो बात सही है कि जैसे मान लो दो वेक्टर हम लेते हैं, ये ए है और ये बी है, तो अब इसमें ध्यान रखना जो ए प्लस बी आता है, ए प्लस बी हमेशा उसी प्लेन में आता है जिसमें ए और बी दोनों होते हैं, है ना। ए माइनस बी अगर देखेंगे तो ये होगा माइनस बी, तो ए माइनस बी जो है वो पीछे की तरफ आ जाएगा, है ना। पर ये ध्यान रखना प्लस और माइनस करने पे जो दो वेक्टर मिलते हैं वो उसी प्लेन में मिलते हैं जिसमें आपने दो वेक्टर ए और बी लिए हुए हैं, ठीक है। लेकिन जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है वो हमेशा इस प्लेन से परपेंडिकुलर ऐसे आएगा बाहर की तरफ, है ना, ऐसे बाहर की तरफ। तो ये जो अंगूठा है ना, इसको अपन मान लेते हैं ए क्रॉस बी, ठीक है। तो ए क्रॉस बी देखो ए के भी परपेंडिकुलर है, जैसे मान लो अपना ए क्रॉस बी ये है, तो ये ए से भी 90 पे है, बी से भी 90 पे है, ए प्लस बी से भी 90 पे है और ए माइनस बी से भी 90 पे। तो ए प्लस बी और ए क्रॉस बी के बीच का एंगल 90 होता है, ये बात तो सही है। फिर बोल रहे हैं angle between A cross B and B cross A, बिल्कुल ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में डायरेक्शन अपोजिट होती है, है ना। याद है ना आपको रूल कि A cross B is minus of B cross A. तो यहाँ जो हम माइनस लिखते हैं उस माइनस का मतलब क्या है, उस माइनस का मतलब यही तो होता है कि उन दोनों में जो एंगल है ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में वो 180 डिग्री होता है। तो इस केस में आपका रीजन एज ए स्टेटमेंट तो ठीक है, बट ये इसका रीजन थोड़ा ना है, तो आपका आंसर हो जाएगा सेकंड आंसर, ठीक है। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर उसके बाद अगला आता है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक मास डेंसिटी दिया हुआ है और आपको उसे एसआई यूनिट में कन्वर्ट करना है। तो देखो डेंसिटी कितना दिया हुआ आपको, 0.625 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो 0.625 ग्राम को केजी में लिखेंगे तो टेन पर माइनस थ्री के जी लिख, अ, के जी लिख देंगे हम, और सेंटीमीटर क्यूब को लिखोगे टेन पर माइनस टू मीटर और ये क्यूब, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास 0.625 ten to the power minus three ten to the power minus six K G per metre cube. Solve करने पे कितना आ जाएगा 625। तो 625 आपका आंसर बन जाएगा इसका सेकंड ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन 103 पे। आपको यहाँ पे एक क्वांटिटी गिवन है x और उस x का एक फॉर्मूला गिवन है, आपको इसमें x में परसेंटेज बताना है। तो देखो छोटे छोटे परसेंटेज चेंज हो तो आपके पास फॉर्मूला क्या हो जाएगा, देखो कितनी पावर है a की, x percentage is twice of a percent, three times of B percent, then five by two times of C percent and then minus two times of D percent. ठीक है, ये तो जो पावर थी उसके हिसाब से हमने फॉर्मूला लगा दिया। अब इसमें ए का परसेंटेज चेंज कितना है, वन परसेंट, बी का कितना है टू परसेंट, सी का कितना है टू परसेंट। अब ध्यान रखना जब भी आप मैक्सिमम परसेंटेज चेंज निकालते हो हमेशा यहाँ मोड लगाना पड़ता है, मतलब डी का इस तरह का परसेंटेज चेंज कंसिडर करो कि आंसर हमेशा बढ़ के आए। ठीक है, तो माइनस तो खैर फॉर्मूला की वजह से आ रहा है माइनस टू तो, लेकिन डी में एरर कितनी है फोर परसेंट ना, तो इसको माइनस यूज कर लो। अब ये माइनस यूज करने का पर्पस क्या है कि ये माइनस और ये माइनस दोनों मिलके प्लस हो जाए, क्योंकि जब हम एक्स में मैक्सिमम एरर बताते हैं तो कभी भी एरर से एरर को काटते नहीं। अगर आपने इसको प्लस यूज किया तो ये एरर से ये जो माइनस एट आएगा वो उसको कैंसिल करने की कोशिश करेगा, इसलिए हमें हमेशा इस तरह का साइन लेना है कि एरर हमेशा जुड़ती ही जाए, एरर कभी कटनी नहीं चाहिए, है ना। तो या तो आप ऐसे समझ लो या फिर आप एक सिंपल सा जो बच्चे याद भी रखते हैं आप मोड लगा दो सब में और प्लस साइन काम में ले लो। अगर ऐसे आपको कंफ्यूजन होता है तो आप सिंपल याद रखोगे आपको प्लस ही करना है जब भी मैक्सिमम एरर पूछी जाए। तो उसका रीजन मैं देता कि प्लस क्यों आता है हमेशा, है ना। तो कितना आएगा आंसर आपका, two percent plus six percent plus five percent plus eight percent, तो टोटल आपका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन परसेंट, है ना। तो हमेशा ध्यान रखना वर्स्ट केस एरर में एरर को इस तरह से लिया जाता है कि आंसर हमेशा बढ़ता हुआ आए। ओके, एक सौ तीन का थर्ड आंसर। अगला आता है अपना वन जीरो फोर। वन जीरो फोर में हमने ए और बी रूट ए बी की वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो देखो एक्स यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ए बी रूट में, मतलब ए की पावर हाफ और बी की पावर हाफ, तो x में परसेंटेज चेंज क्या हो जाएगा, हाफ इंटू ए का percentage change plus half into B का परसेंटेज चेंज। अब ए का परसेंटेज चेंज कैसे निकालोगे, हाफ ए में चेंज कितना आ रहा है पॉइंट टू का, कितने पे आ रहा है वन पे, और परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर दो। फिर हाफ बी का परसेंटेज चेंज कितना आ रहा है पॉइंट टू, कितने पे आ रहा है टू पे, इंटू हंड्रेड परसेंट, तो ये कितना आएगा अपने पास यहाँ पे, तो वन में पॉइंट टू होता है अपने पास ट्वेंटी परसेंट और टू में पॉइंट टू होता है टेन परसेंट, तो ये हो जाएगा अपने पास twenty percent half plus half, और ये कितना आ रहा है अपने पास टेन परसेंट।
तो टोटल आएगा मेरे पास 15% आंसर। अब x एक बार तो वैल्यू निकाल लेते हैं, तो x की वैल्यू क्या आएगी अपने पास, रूट ऑफ 1 और 2, तो ये सॉल्व करने पर आएगा रूट टू, रूट टू यानी कि 1.414 है ना। अब 1.414 का 15% मुझे निकालना है, तो ये कितना हो जाएगा अपने पास 0.21 है ना। तो 1.21 का 15%, 15% ऑफ 1.414, ठीक है, तो अपने पास ही आ जाएगा आंसर इसका 10% होता है 0.141, तो उसका फिर अपन डबल करेंगे ऑलमोस्ट 0.21 आएगा, है ना। तो ये आ जाएगा पॉइंट, पॉइंट टू वन अप्रोक्स। तो आपका आंसर क्या बन जाएगा, ये आपका एरर आ गया, ये तो आ गया आपका डेल्टा एक्स, एक्स अपन ने उधर निकाल लिया, तो अपना एक्स की वैल्यू आएगी 1.414 प्लस माइनस 0.21, तो अप्रोक्स करके लिखोगे तो आपका आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन बेटा? तो ये आपका फोर्थ आ गया। इसके बाद अगला आता है 105। 105 में देखिए आपको यहाँ पे एक सीजीएस यूनिट में डेंसिटी दिया हुआ है। अब एक नया सिस्टम आपको यूज करना है, इसमें लंबाई को आप 10 सेंटीमीटर लेते हो, बेसिक यूनिट लंबाई की, मास को 100 ग्राम लेते हो, तो आपको बताना है कि डेंसिटी क्या होगी। तो सबसे पहले डेंसिटी लिखो, क्या दिया हुआ है, 4 ग्राम पर सीसी। अब देखो जो हमारी नई यूनिट है ना उसमें हमें कन्वर्ट करना है। तो एक बार देखो नई यूनिट में मास कितना माना है, स्टैंडर्ड मास 100 ग्राम माना है ना, तो अपन क्या करेंगे इसमें 100 ग्राम के फॉर्म में कन्वर्ट कर दो। ये एक तरीका ध्यान-, समझना है इसको ध्यान से। मुझे नई यूनिट लेनी है 100 ग्राम, सीजीएस में स्टैंडर्ड होता है 1 ग्राम, तो मैंने 1 ग्राम की जगह 100 लिख दिया। पर 100 कैसे लिखूँगा, मैंने कुछ चेंज किया तो उस चेंज को कंपेंसेट भी करूँगा ना, समझना। मैंने इसमें फिर 100 से डिवाइड भी कर दिया। अब समझना, मैंने ग्राम की जगह 100 मल्टीप्लाई किया और साथ में 100 डिवाइड भी कर दिया, तो टेक्निकली मैंने कोई चेंज भी नहीं किया और मैंने चेंज कर भी दिया, दोनों बातें हुई, है ना। अब सीसी का मतलब क्या होता है, सीसी को ध्यान समझना, सीसी एक्चुअली होता है सेंटीमीटर की पावर 3। अब मुझे 10 सेंटीमीटर लाना है तो मैं यहाँ ऐसा करता हूँ 10 सेंटीमीटर लिख देता हूँ और फिर डिवाइड बाय 10 भी कर देता हूँ, और पावर 3 है तो पावर 3 भी लगा दी। देखो ग्राम था, मैंने ग्राम को 100 से मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो टेक्निकली कोई चेंज हुआ भी नहीं। सेंटीमीटर को मैंने 10 से मल्टीप्लाई डिवाइड किया, क्यों किया 10 से मल्टीप्लाई, क्योंकि वहाँ 10 दिया हुआ, मुझे 10 लाना है, मैंने वैसे कर लिया। अब देखो ये जो बाहर लिखे है ना, इनको बाहर निकाल लो, तो 4 इधर क्या आया वन बाई हंड्रेड, इधर क्या आया वन बाई टेन की पावर 3, ठीक है, और इधर क्या बचेगा 100 ग्राम, है ना, और ये बचेगा 10 सेंटीमीटर की पावर 3।
ये कितना आएगा सॉल्व करने पे, ये आएगा आपके पास सॉल्व करने पे 40, ठीक है। और इधर क्या बच जाएगा, 100 ग्राम और 10 सेंटीमीटर क्यूब। तो ये हो गया आपके पास रो की वैल्यू कितना, 40, 100 ग्राम अपॉन 10 सेंटीमीटर क्यूब। तो आपका आंसर हो जाएगा इसका थर्ड ऑप्शन 105 का। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना, तो 105 का आपका आंसर आ गया थर्ड। तो इसमें इस तरह से ध्यान रखना है, सिस्टम में आप कन्वर्जन करते हो, है ना, ये बिल्कुल बेसिक तरीका है और बहुत इजी भी है, है ना, कैलकुलेशन भी इसमें बिल्कुल कम ही होती है, है ना। एक दूसरा तरीका डायमेंशन वाला होता है, पर ये थोड़ा इजी होता है एग्जाम के लिए, है ना। तो इसमें कोई कंफ्यूजन। 105 का अगला आता है 106। 106 में आपको ए और बी दिए हुए हैं और आपको जो ए डॉट बी के फॉर्मूला होते हैं उसके हिसाब से आपको सॉल्व करना है। तो देखो ए डॉट बी का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, ए बी कॉस थीटा, है ना। अब कॉस थीटा के हिसाब से अगर देखें तो थीटा यहाँ पे अगर जीरो हो तो ए डॉट बी कितना आ जाएगा, थीटा अगर जीरो हो तो उस केस में ए डॉट बी आ जाएगा अपने पास ए बी के बराबर। ए बी मतलब कितना हो जाएगा, टू इंटू फोर यानी कि एट, तो ए डॉट बी जीरो पे एट आएगा। बी मतलब ए डॉट बी एट कब आएगा, जब थीटा की वैल्यू जीरो हो तो बी मैच कर रहा है पी से, ठीक है। फिर 90 केस में क्या हो जाएगा, 90 केस में ए डॉट बी आएगा अपने पास ए बी कॉस 90 मतलब जीरो, तो ये बिल्कुल ये इधर मैच कर जाएगा। फिर 180 केस में कॉस 180 के लिए माइनस वन होती है ना, तो प्लस वन पे अगर आठ आ रहा तो माइनस वन पे ये इधर मैच कर जाएगा, है ना। ए डॉट बी थीटा बराबर one eighty, one eighty minus one होता है, तो इस केस में ए डॉट बी हो जाएगा आपके पास टू फोर कॉस 180 यानी कि माइनस का आठ, ठीक है। और 60 के केस में क्या आएगा, 60 केस में आएगा अपने पास ए डॉट बी बराबर टू फोर कॉस 60 की वैल्यू वन बाई टू होती है तो चार बच जाएगा, तो ये आपका इधर आ जाएगा, ठीक है। तो ए का क्यू बी का पी, ए का क्यू बी का पी, सी का एस, डी का आर, थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा इसमें। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? तो 106 का थर्ड। आगे बढ़ते हैं अपन, A cross B square plus A dot B square, है ना। तो देखो ए क्रॉस बी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, A B sine theta square, A dot B square क्या हो जाएगा, A B cos theta square. तो देखो क्या आएगा ये, ए बी तो बाहर निकाल लो square, sine square theta plus cos square theta कितना हो जाएगा बेटा, ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ये वन हो गया, तो आपका आंसर हो गया इसका सेकेंड। ओके, फिर अगला आता है अपना 108। 108 में आपको ए केप और बी केप के बीच का एंगल थीटा है, तो आपको ए माइनस बताना है। देखो ए माइनस बी है ना। मुझे ये बताना है। और दोनों जो है यूनिट वेक्टर है, ठीक है, ये दोनों क्या है, यूनिट वेक्टर है। तो यूनिट वेक्टर की वैल्यू तो हमेशा सेम होती है ना, वन। तो दो इक्वल वैल्यू के यूनिट वेक्टर और इन दोनों की वैल्यू को मैं चलो, अ, ए ही मान लेता हूँ, वन मान लेता हूँ। तो two one sine theta by two, ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला ही होता है। याद करो आपके पास ए और दूसरा वेक्टर भी ए हो और इनके बीच का एंगल थीटा हो, तो आपको ए माइनस बी बताना हो, तो उसकी वैल्यू क्या होती है, two A sine theta by two. ये कब आता है, जब ए का मोड और बी का मोड बराबर हो, तब उस केस में ये वैल्यू आती है ना। तो आपका आ जाएगा एक सौ आठ का फर्स्ट। कोई कंफ्यूजन इसमें? फिर उसके बाद आता है अपना एक सौ नौ। एक सौ नौ में अभी बोल रहे हैं कि एक के कांस्टेंट की स्प्रिंग को, अ, अपन सीलिंग से लटका के दूसरे सिरे पे एम मास जोड़ देते हैं। तो मास को छोड़ने के बाद, है ना, स्प्रिंग में मैक्सिमम एलोंगेशन कितना आएगा। देखो ध्यान रखना, मैक्सिमम एलोंगेशन का केस क्या होता है, आपने मान लो एक मास को यहाँ पे रख के छोड़ा है ना, तो अभी ये स्प्रिंग में एलोंगेशन क्या है, कुछ भी नहीं है, एक्स बराबर जीरो है ना, तो फिर क्या होगा कि एक बार ये स्प्रिंग जो है वो इतना खींचेगी, मान लो यहाँ पे इनिशियल कंडीशन से कितना खींची, मान लो एक्स नॉट। अब आप लोगों ने, कई लोगों ने क्या किया होगा, यहाँ पे एम जी को बैलेंस किया होगा एफ एस के साथ, है ना, और एफ एस बराबर के एक्स नॉट कर दिया होगा, तो उनका आंसर आया होगा के एक्स नॉट बराबर एम जी और एक्स नॉट उन्होंने लिख दिया होगा एम जी बाई के। लेकिन बेटा ये आंसर सही नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक की जो कंडीशन आई है उस दौरान एम जी जो है वो डोमिनेटिंग रहा है। पहली बार जाके स्प्रिंग फोर्स और एम जी अब बराबर हुए, मतलब यहाँ पे आने के बाद नेट फोर्स तो जीरो हो गया, लेकिन यहाँ से यहाँ तक ऑब्जेक्ट एक्सेलरेट होके आया है, इसलिए वो वेलोसिटी गेन कर लेगा। तो वेलोसिटी गेन कर लेगा तो ऑब्जेक्ट यहाँ रुकेगा क्या बताओ? नहीं रुकेगा ना। ऑब्जेक्ट की ध्यान रखना, यहाँ नेट फोर्स जीरो है बट यहाँ उसमें वेलोसिटी भी है और वो वेलोसिटी मैक्सिमम है। तो अभी ऑब्जेक्ट यहाँ रुकेगा नहीं, अभी ऑब्जेक्ट और आगे जाएगा। तो ऑब्जेक्ट कितना आगे जाएगा, देखो नेक्स्ट डायग्राम में मान लो ऑब्जेक्ट यहाँ तक आया होगा इनिशियल कंडीशन से, अभी हम मान लेते हैं इसका मैक्सिमम एलोंगेशन इतना है एक्स एम, ठीक है, ये इसका मैक्सिमम एलोंगेशन है। तो ध्यान रखना मैक्सिमम एलोंगेशन की कंडीशन होती है स्प्रिंग में कि जब भी स्प्रिंग का एलोंगेशन मैक्सिमम हो या कंप्रेशन मैक्सिमम हो, दोनों की क्या बात होती है, कंप्रेशन मैक्सिमम या एलोंगेशन मैक्सिमम, दोनों केस की सेम कंडीशन है कि उस वक्त दोनों एंड्स जो होते हैं स्प्रिंग के वो सेम वेलोसिटी से चलते हैं, है ना। मतलब अगर मैं इस अपर एंड को पी मान लेता हूं और इस लोअर एंड को क्यू मान लेता हूं स्प्रिंग में, तो पी और क्यू दोनों की वेलोसिटी क्या होनी चाहिए, सेम। अब P की वेलोसिटी जीरो रही, क्यों? क्योंकि P तो आपने छत पे बाँध दिया, छत तो फिक्स है ना, तो ये P भी फिक्स हो गया। अब P की वेलोसिटी अगर जीरो है क्योंकि वो छत पे अटैच है, तो फिर Q की वेलोसिटी भी क्या आनी चाहिए? जीरो। और Q किसके साथ जुड़ा हुआ है? ब्लॉक के साथ जुड़ा हुआ है। इसका मतलब वेलोसिटी ऑफ ब्लॉक क्या हो जाएगा? जीरो। कहने का मतलब है कि ब्लॉक उस वक्त रेस्ट में आ जाएगा। मतलब ये जब मैक्सिमम एलोंगेशन आएगा तो वेलोसिटी ऑफ ब्लॉक कितनी हो जाएगी? जीरो। मतलब देखो शुरुआत में भी वेलोसिटी जीरो थी, इनिशियल वेलोसिटी भी क्या थी? जीरो थी, फाइनल वेलोसिटी भी क्या है? जीरो है। लेकिन इस दौरान वेलोसिटी यहाँ से इस कंडीशन से इस कंडीशन तक वेलोसिटी बढ़ रही है, उसके बाद वेलोसिटी वापस कम होना शुरू हुई है। मतलब ये एक्सेलरेशन वाला केस है, उसके बाद फिर रिटार्डेशन वाला केस है। पहले ऑब्जेक्ट एक्सेलरेट होगा फिर रिटार्ड होगा। ओके बेटा, अब इसके बाद हमें केवल इस इनिशियल कंडीशन और इस फाइनल कंडीशन में क्या लगाना है? एनर्जी कंजर्वेशन मेथड, इनिशियल और फाइनल। ठीक है, तो इस इनिशियल और फाइनल में हम एनर्जी कंजर्वेशन लगाएँगे। तो देखो क्या हुआ, यहाँ पे ब्लॉक नीचे आया ना, तो ब्लॉक की ग्रेविटेशनल पोटेंशियल में क्या हुआ? लॉस हुआ, डेल्टा यू लॉस। अब ये डेल्टा यू लॉस जो हुआ है वो किसमें हुआ? पोटेंशियल में। वो किसमें चला जाएगा? डेल्टा यू स्प्रिंग एनर्जी में। ठीक है, तो लॉस कितना हुआ? एम जी। ऑब्जेक्ट इनिशियल से कितना नीचे आया? एक्स। स्प्रिंग में कितना गेन आया? हाफ के एक्स एम स्क्वायर। तो ये स्क्वायर से ये खत्म, तो आपके पास एक्स एम कितना आ जाएगा? टू एम जी बाई के। तो मेरा आंसर आ जाएगा टू एम जी बाई के। इसमें कोई कंफ्यूजन बेटा? एक्स नो का आंसर क्या हो जाएगा? टू एम जी बाई के। फिर आगे बढ़ते हैं हम दसवें में, जो ओरिजिन है उस पर आपको एक पॉइंट दिया हुआ है और उस पर पार्टिकल पे एक फोर्स दिया हुआ है एफ बराबर माइनस के एक्स। यू बराबर जीरो पे एनर्जी इतनी है, तो एनर्जी और एक्स के बीच का ग्राफ आपको बताना है। देखो डेल्टा यू क्या होता है? डेल्टा यू होता है minus of F dot D X. ठीक है, तो minus of F dot D X मतलब ठीक है, तो आप इसमें एफ की वैल्यू रखो minus of A X dot D X, तो minus minus plus A x square by two, zero से एक्स, तो ये कितना हो जाएगा हाफ ए एक्स स्क्वायर। और डेल्टा यू का मतलब भी क्या हो जाएगा? U x minus U origin बराबर half A x square. Origin की एनर्जी जीरो माननी है ना, तो ये जीरो हाफ एक्स स्क्वायर, तो you x कितना हो गया आपके पास?
Half A x square. Half A x square मतलब कौन सा ग्राफ हो गया आपका, ये ग्राफ होएगा पैराबोला, फास्टली इंक्रीजिंग पैराबोला, ठीक है। तो 110 का आंसर हो जाएगा आपका सेकेंड। कोई कंफ्यूजन यहाँ तक? फिर आगे बढ़ते हैं हम। आपको यहाँ बोला है कि एक ऑब्जेक्ट को है ना कांस्टेंट हॉरिजॉन्टल फोर्स की हेल्प से आप खींच रहे हो और एक सर्कुलर आर्क के अलोंग खींच रहे हो, है ना, मतलब ये ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ तक आया, ठीक है। तो आपको बता रहा है कि फोर्स ने कितना वर्क किया। तो सिंपल सी बात है बेटा, है ना, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस ये पहले रेडियस, ये भी रेडियस, तो ऑब्जेक्ट का एक्स डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कितना वो निकाल लो आप। तो फोर्स भाई वर्क का सिंपल सा कंसेप्ट है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, तो ये आ जाएगा फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का भी एक्स कंपोनेंट ले लो। फोर्स कितना है एफ और डिस्प्लेसमेंट का एक्स कंपोनेंट मतलब कि आर साइन सिक्सटी, है ना, वही इस आर का साइन सिक्सटी कंपोनेंट लेना है, तो ये हो जाएगा F R root three by two. ये मेरा थर्ड आंसर आ गया। कोई कंफ्यूजन इसमें 111 में, है ना, तो इजीली आपका आंसर बन रहा है इसका root three R by two, फिर root three F R by two, है ना। फिर अगला आता है 112। 112 में आपको 5000 किलो का रॉकेट दिया हुआ है जो ऊपर की ओर जा रहा है, ठीक है। अब इस रॉकेट में आपको बताना है कि इसका एक्सेलरेशन जो है वो 20 है। तो देखो एक्सेलरेशन कैसे मिलता है किसी रॉकेट को, उस पर एक थ्रस्ट फोर्स लगता है ऊपर, mg लगता है नीचे, तो एफ नेट क्या आता है बेटा, एफ नेट आता है थ्रस्ट फोर्स माइनस mg। तो एफ नेट क्या हो जाएगा, और इसको अपन लिख देंगे एम इंटू ए, तो थ्रस्ट फोर्स जो आता है वो आता है आपके पास, है ना, तो इसमें आ जाएगा एफ टी बराबर M G plus M A. F T होता है V relative D M by D T, तो ये हो जाएगा एम जी प्लस ए। तो हमसे क्या पूछा है, हमसे पर सेकंड कितना मास निकल रहा है आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो M G plus A V R ये आ गया। अब इसमें फिर हम वैल्यू पुट करते हैं, तो एम कितना हो जाएगा, एम हो जाएगा मेरे पास 5000, जी 10, ए 20 और we relative कितना दिया आपको 800, ठीक है। तो 800 के हिसाब से सॉल्व करोगे तो आपके दो जीरो से दो जीरो तो ये कट जाएंगे, 30 और 50 ये आ जाएगा 1508, तो ये कितनी बार कटेगा एक, फिर यहाँ बचेगा 70 तो 64, फिर आपका आएगा 6, तो सिक्सटीन की सेवन, तो ए one eighty seven point five जैसा आपका ऑप्शन ये बन जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो आपका एग्जैक्ट आंसर जो आ रहा है वो आ रहा है one eighty seven point five K G per second. तो ये बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, है ना, इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगला आता है 113, ठीक है, एक बार इसे नोट कर लें बेटा। 113 में आपको यहाँ पे दो ब्लॉक जुड़े हुए हैं, है ना, और आपको ए और बी से जुड़ी रस्सी का टेंशन बताना है। तो देखो हमें सिंपल सा पता है कि पूरा सिस्टम ऐसे एक्सेलरेट होगा ना, तो एक्सेलरेशन बराबर क्या होता है, चलाने वाला फोर्स। चलाने वाला फोर्स कौन सा है, देखो इन दोनों का वेट और ये वेट, डोमिनेटिंग कौन सा वेट है, ये है तो है फाइव जी और ये केवल क्या है फोर जी। तो चलाने वाला वेट फाइव जी, रोकने वाला four G, divide by total mass, तो ये कितना आ जाएगा जी बाई नाइन। ये तो आपके पास क्या गया एक्सेलरेशन। अब केवल इस बी ब्लॉक को देखना है ना, इस बी ब्लॉक को टेंशन ही तो ऊपर चला रहा होगा ना भाई, बी ब्लॉक तो ऊपर जा रहा है, केवल बी ब्लॉक की बात कर रहा हूं अभी मैं, और इसका एम जी इस पे नीचे लग रहा है। तो इस बी ब्लॉक के लिए देखो इधर सॉल्व करेंगे अपन, है ना, टी माइनस एम जी बराबर एम ए, यानी कि टी बराबर M G plus A, M कितना है इसका one, G plus G by nine, तो कितना आ जाएगा बेटा ten G by nine, ten G by nine यानी कि ये आ गया मेरा 113 का फोर्थ ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? ठीक है, तो टेन जी बाई नाइन ये इसका ऑप्शन हो गया, है ना, बिल्कुल इजी है। आगे बढ़ते हैं अपन 14 पे। 14 में आपको एक एम मास की कार गिवन है और आर मीटर के हॉरिजॉन्टल रेडियस पे सर्कुलर पाथ पे जा रही है। आपको वी की स्पीड से इसकी और ए की रेट से इसकी स्पीड जो है वो बढ़ रही है, तो आपको एक्सेलरेशन बताना है। तो देखो एक्सेलरेशन में दो तरह के एक्सेलरेशन होते हैं। नेट एक्सेलरेशन में एक तो होता है ए टी स्क्वायर, दूसरा होता है ए आर स्क्वायर। ठीक है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आपको ए आर ए दिया हुआ है, ए टी होता है वी स्क्वायर अपॉन are और फिर उसका भी स्क्वायर, तो ये दिया हुआ है, तो आपका आंसर हो जाएगा इसका थर्ड आंसर। ठीक है, 114 का। फिर उसके बाद अगला आता है वन ट्वेंटी, वन वन फाइव। 115 में आपको क्या दिया हुआ है कि एक एच हाइट की, एच हाइट से आपने हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इतनी वेलोसिटी से एक ऑब्जेक्ट फेंका है तो कितनी दूर जाके गिरेगा, है ना, मतलब सिंपल सी एक रेंज बतानी है आपको इसमें। देखो तो रेंज का फॉर्मूला क्या होता है आपके पास, रेंज का फॉर्मूला होता है u into T, यानी कि u into root two H by G. अब u कितना दिया हुआ है आपको, u दिया हुआ है रूट टू जी एच और टू ये है स्मॉल एच बाई जी, तो g से g कटेगा तो आपका आंसर क्या आ जाएगा टू एच, ये आपका थर्ड आंसर आ गया 115 में। ओके बेटा, अगला आता है 16, है ना। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन बेटा? 16 में देखो आपको एक सिंपल सी इक्वेशन गिवन है ना। अब इस इक्वेशन को यहाँ पे थोड़ा सा अरेंज करते हैं, 16x common लेते हैं तो ये आएगा one minus five x square by four और 16 से मल्टीप्लाई कर दो। एक्स स्क्वायर में से एक एक्स तो बाहर निकाल लेना, तो एक एक्स बचेगा, स्क्वायर नहीं है, पावर कुछ नहीं आएगी। अब अब ये आ गया मेरे पास sixteen x one minus x sixty four by five. अब इसको मैं एक दूसरी इक्वेशन जो होती है ना ट्रेजेक्टरी की, उससे कंपेयर करता हूँ। क्या आती है इक्वेशन एक, ये आती है x tan theta one minus x by r. ये आपने प्रोजेक्टाइल में इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी में पढ़ा होगा, है ना, ये इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी होता है। इससे कंपेयर करें तो आर की जगह क्या लिखा हुआ है सिक्सटी फोर बाई फाइव, तो सिक्सटी फोर फाइव फाइव होता है ट्वेल्व पॉइंट एट, तो आपका फोर्थ ऑप्शन हो गया रेंज का, ठीक है। ये आपका फोर्टी, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ठीक है। बस आपको क्लिक करना चाहिए बेटा कि इसकी जो इक्वेशन होती है ना वो ये वाली भी होती है, ठीक है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली इस क्वेश्चन में, बिल्कुल सिंपल फॉर्मेटिंग करनी है बस, है ना। अगला आ जाएगा आपका सेवनटीन। सेवनटीन में आपको यहाँ पे वीटी ग्राफ दिया हुआ है और आपको आठ सेकंड बाद का डिस्प्लेसमेंट बताना है, है ना। टोटल आठ सेकंड में कितना डिस्प्लेसमेंट आया। तो देखो सिंपल सी बात, आपको एरिया काउंट करना पड़ेगा ना, वीटी ग्राफ में एरिया ही तो काउंट करना पड़ता है। तो ये एरिया कितना रहेगा, हाफ बेस इंटू हाइट से करो तो ये एरिया आएगा मेरे पास वन, है ना। हाफ बेस इंटू हाइट करोगे ना, बेस इसका वन है और हाइट टू है। ये एरिया कितना आएगा, है ना, ये एरिया आएगा मेरे पास टू इंटू वन, तो टू आ जाएगा एरिया। फिर ये ट्रेपेजियम का एरिया निकालना पड़ेगा ना अपन को, ये वाला ट्रेपेजियम का एरिया कितना आएगा, हाफ बेस, बेस कितना है इसका, नहीं हाफ इंटू पैरेलल साइड का सम टू प्लस सिक्स, उनके बीच का डिस्टेंस कितना है वन, तो ये आएगा टोटल फोर के बराबर, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फिर अपना ये वाला एरिया आएगा, ये एरिया कैसे निकालूंगा, हाफ बेस यानी कि वन, वन का बेस है ना यहाँ से यहाँ तक, और हाइट कितनी है सिक्स, ये एरिया आ जाएगा तीन का। फिर ये जो है यहाँ से यहाँ तक का एक पूरा का पूरा ट्रेपेजियम मान लो इसको, तो हाफ इंटू दो साइड कौन कौन से मेरी टू और वन की साइड है ना, तो टू प्लस वन, भाई ये साइड टू है और ये वन है, है ना, भाई यहाँ से यहाँ तक ये वन और ये साइड हो जाएगी टू। और इनमें हॉरिजॉन्टल ये सेपरेशन कितना दोनों पैरेलल साइड के बीच का चार, पर नेगेटिव चार है ना, तो ये आ जाएगा अपना माइनस का सिक्स, ठीक है। तो आ गया माइनस सिक्स, और ये एरिया कितना आएगा, ये आ जाएगी साइड फोर और ये डिस्टेंस है टू, तो फोर इंटू टू यानी कि एट। अब देखो पॉजिटिव एरिया कितना आ रहा है, वन और टू थ्री, तीन चार सात, सात तीन दस और आठ अठारह, अठारह में से छह कम कर दो माइनस में तो बारह, ये आ गया। तो बस आपको इस तरह से एरिया काउंट करना है बेटा, है ना। इसमें सारी जो माथा पच्ची है वो केवल एरिया काउंट करने की है ना, अलग अलग शेप, ट्राइंगल, ट्रेपेजियम, वो सारी एरिया आपको काउंट करने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन।
एक मीटर जो लंबी रॉड है उसको आपने मिडिल पॉइंट से 90 डिग्री एंगल बनाते हुए मोड़ दिया, तो आपको बताना है उसका सेंटर ऑफ मास उसके सेंटर से कितना दूर है, रॉड के सेंटर से। तो देखो ये एक मीटर की रॉड मान लेते हैं इस तरह से है, है ना, ये इसका सेंटर है। तो अब इसके दो हिस्से करो आप, है ना, तो एक हिस्सा तो ये हो जाएगा, उसका सी वन यहाँ पे है सेंटर ऑफ मास, दूसरे हिस्से का सेंटर ऑफ मास यहाँ पे। तो इन दोनों का जो सेंटर ऑफ मास आएगा, देखो ऑब्वियस सी बात है ये मास एम बाई टू है, ये वाला मास भी एम बाई टू है, तो इन दोनों का सेंटर ऑफ मास, भाई ऐसे मान लो दो particle M by two M by two के, उन दोनों का सेंटर ऑफ मास यहाँ बीच में कहीं आएगा ना, इसका मतलब ये डिस्टेंस कितनी आएगी एल बाई टू, उसमें से फिर ये डिस्टेंस हमसे पूछी है, डी पूछा है, तो ये एंगल तो 45 ही तो बनेगा, इसका मतलब डी कितना आ जाएगा L by two sine forty five, ठीक है। बिल्कुल ट्रायंगल से सोल्व कर लो ना इसको, इसमें क्या हम वो आरसीएम वाला फॉर्मूला लगाएं, वो तो कैलकुलेटिव है। ये इजी है कि आप देखो कि दोनों रोड, इसके जो दोनों हिस्से बनेंगे, भाई एक रोड के दो हिस्से बन जाएंगे ना, आधी रोड इधर है और बची हुई आधी रोड इधर है, है ना। तो इसका मतलब ये जो दो हिस्से बनेंगे उन दोनों हिस्सों के लिए इस तरह से आपने रॉड को घुमाया हुआ है ना, तो ये उसका आधे हिस्से का मास तो यहाँ पे आएगा सेंटर में, और आधे हिस्से का सेंटर ऑफ मास यहाँ आएगा। उन दोनों आधे हिस्से के सेंटर ऑफ मास को दो पार्टिकल की तरह ट्रीट करते हुए उन दोनों का सेंटर ऑफ मास में एकदम बीचों बीच सिस्टम का सेंटर ऑफ मास आ जाएगा। तो सिस्टम का सेंटर ऑफ मास यहाँ आएगा, तो ये डिस्टेंस आपको डी बतानी है, ठीक है। तो इसमें आप क्या सोचोगे, इसमें देखो तो ये डिस्टेंस आपको बताना है, है ना। ये था सी टू, ये अपने पास ये एक और मास और ये एक और मास, ठीक है, इस तरह से। तो ये डी डिस्टेंस आपको पूछा गया है, है ना, ये डी डिस्टेंस पूछा है और ये एल बाई टू आपको दिया गया है यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, ठीक है। तो कितना आएगा सॉल्व करने बेटा, L by two root two, है ना। तो वन अपॉन रूट टू होता है point seven zero seven by two L, तो ये हो जाएगा सेवन जीरो सेवन का आधा कितना हो जाएगा point three five three point five, है ना। एल कितना वन मीटर है, तो अप्रोक्स ये मीटर में आएगा, मतलब कि सेंटीमीटर में हो गया है ना, तो लगभग thirty five point three centimetre approx आ जाएगा। तो आपका जो आंसर बनेगा इसमें वो आ जाएगा point three five three metre, और इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करोगे तो थर्टी फाइव पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। तो ये आपका फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका। बच्चों 119 की बात करते हैं, इसमें आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक प्लैंक है, उस पर तीन आदमी खड़े हुए हैं, एबीसी, तीस चालीस चालीस पचास साठ इनके मास, और प्लैंक का खुद का मास कितना दिया हुआ है, नाइन्टी दिया हुआ है, ठीक है। तो नाइन्टी के जी का तो प्लैंक भी है। अभी बोल रहे हैं कि ए और बी अगर अपनी पोजीशन शिफ्ट करते हैं तो बी अपनी पोजीशन कितना चेंज करेगा। देखो बी तो रहेगा प्लैंक के साथ, है ना, तो मान लिया कि ये प्लैंक जो है वो एक्स शिफ्ट हुआ होगा आगे की तरफ, है ना, अब यहाँ पे ए तो आ गया, यहाँ पे बी यहीं पे रुका हुआ है, सी यहाँ आ गया। तो मान लो प्लैंक अपनी तरफ से एक्स शिफ्ट हुआ है, है ना, तो ए में जो शिफ्ट आया ना, ए एक्चुअली अपनी पोजीशन से चार पीछे आया, पर एक्स ये आगे भी तो चला ना, तो ग्राउंड के रिलेटिव जितना प्लैंक चलेगा उतना सभी चलेंगे, है ना। तो इसका मतलब अब देखो मेरे पास आ जाएगा डेल्टा एक्स सी एम क्या होता है, जीरो होना चाहिए इस पूरे केस में, यानी कि M one delta X one plus M two delta X two, और ये सब मैं ग्राउंड फ्रेम में लिख रहा हूँ कि ग्राउंड फ्रेम में सिस्टम पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, है ना। तो M one delta X one plus M two delta X two plus M two M three delta X three. अब देखो ए अपनी पोजीशन से चार आगे गया था प्लैंक के रिलेटिव, लेकिन ग्राउंड के रिलेटिव प्लैंक खुद एक्स चला है, तो ए टोटल कितना शिफ्ट हुआ, एक्स एक्स, तो ये प्लस फोर और शिफ्ट हुआ है, है ना। तो ए का मास कितना है, ए का मास है फोर्टी, कितना शिफ्ट हुआ है, एक्स प्लस फोर, है ना। एम टू चार पीछे आया पर प्लैंक खुद एक्स आगे गया, तो एम टू का यानी कि साठ वाले का ग्राउंड के रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट कितना बचा, एक तो ग्राउंड के रिलेटिव ये प्लैंक के साथ तो एक्स आगे आएगा, लेकिन ये खुद पीछे आया था इसलिए एक्स माइनस फोर कर दिया। एम थ्री कितना आएगा, एम थ्री में अब मेरे बचे हुए दोनों मास है ना, कोई बी तो प्लैंक के साथ ही रहेगा ना, तो टोटल मास कर दिया मैंने नाइनटी प्लस फिफ्टी और इसको मान लिया एक्स, भाई जितना प्लैंक चलेगा उतना ही बी भी चलेगा। सॉल्व करने पे आपके पास ये आ जाएगा सिक्सटी सिक्सटी और ये आ जाएगा मेरे पास sixty plus forty plus one forty x, तो ये आएगा मेरे पास वन, ये आ जाएगा मेरे पास टू फोर्टी माइनस वन सिक्सटी, तो एक्स कितना आ जाएगा आपके पास एटी बाई टू फोर्टी, यानी कि one by three towards right. ये आपका सेकेंड आंसर आ गया। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ध्यान रखना मैंने ग्राउंड के रिलेटिव प्लैंक को एक्स चला है, प्लैंक अगर एक्स चलेगा तो सी जो है वो प्लैंक के रिलेटिव तो चार पीछे आया, लेकिन ग्राउंड के रिलेटिव एक्स आगे भी चला है, तो एक्स टोटल चला लेकिन चार खुद पीछे आ गया, तो एक्स माइनस फोर उसका शिफ्ट आ गया, ठीक है, किसका, ए का, है ना, मतलब सी का। और ए चार तो प्लैंक के रिलेटिव चला और प्लैंक भी एक्स आगे चला, तो ए टोटल कितना चल गया ग्राउंड के रिलेटिव, एक्स प्लस फोर, ऐसे सोचना है, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ गया, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर अगला आता अपना नाइन्टी के बाद ट्वेंटी, ट्वेंटी में आता है कि आ, किसी भी बाय टू पार्टिकल सिस्टम का जो सेंटर ऑफ मास होता है वो क्लोजर होता है हेवीएस्ट पार्टिकल के लिए, तो बिल्कुल सही बात है, भारी मास के पास सेंटर ऑफ मास शिफ्ट होता है। और vector sum of mass moment about centre of mass is zero, ये बिल्कुल सेंटर ऑफ मास की डेफिनेशन ही होती है तो कि आपका कोई सिस्टम है एक्स वाई प्लेन में, है ना, उसका मान लो एक मास है एम वन, दूसरा है एम टू और एम थ्री, तो इसका सेंटर ऑफ मास की डेफिनेशन ये है कि एक ऐसा पॉइंट जिसके अबाउट अगर आप, है ना, तीनों पार्टिकल या जितने भी पार्टिकल है उन सबके मास मोमेंट काउंट करोगे तो वो मास मोमेंट का जो वेक्टर एडिशन आप करोगे सारे पार्टिकल के वो कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। जिस पॉइंट के अबाउट मास मोमेंट जीरो आ जाए वेक्टर एडिशन, उस पॉइंट को सेंटर ऑफ मास बोलते हैं। ये सेंटर ऑफ मास की डेफिनेशन होती है, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही बात है और इसका आंसर आपका हो जाएगा करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए 120 का आपका आंसर हो गया 1। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर उसके बाद आता है आपका 121। 120 में आपको बोला है कि एक एम मास आर रेडियस की एक रिंग है और इसमें 30 डिग्री का पार्ट आपने हटा दिया, तो बची हुई रिंग का अपनी एक्सिस के अबाउट जो है मास कितना होगा। तो देखो इस बची हुई रिंग का मास एम डैश माने तो एम डैश कितना आ जाएगा, बचे हुए मास ने अपने सेंटर पे कितना एंगल बनाया 330 डिग्री, तो 330 डिग्री का मास बताना है। 360 डिग्री एंगल वाले हिस्से का मास था इतना, तो ये हो जाएगा 11/12 एम। तो आपका एम डैश आ गया और रिंग का इनर्शिया क्या होता है, M dash into R square, तो 11 M by twelve into R square. इसमें कोई कंफ्यूजन? ये आपका हो गया सेकेंड आंसर इसमें 121 में। अगला आता आपके पास 22। 22 में आपको बोला है कि जो टू ए साइड की स्क्वायर प्लेट थी उसमें से आपने ए साइड की स्क्वायर प्लेट काट ली सिमेट्रिकली, है ना, मतलब दोनों के सेंटर एक ही, होल का सेंटर और प्लेट का सेंटर एक ही है, तो बचे हुए हिस्से का मास जो है वो एम है, है ना, बचे हुए हिस्से का मास एम है। तो मैं इसकी डेंसिटी मान लेता हूँ सिग्मा। तो देखो सिग्मा क्या आ जाएगा आपके पास, टोटल एरिया है two A square minus hole का एरिया आ जाएगा ए स्क्वायर, इसको इन्होंने बोला हुआ है एम, बचे हुए हिस्से का मास, तो ये क्या आएगा 3 sigma A square is M. तो इससे सिग्मा की वैल्यू क्या आएगी, M by three upon A square, ये आ गया सिग्मा। अब आपके पास मास आएगा, इनर्शिया क्या आ जाएगा, इनर्शिया हो जाएगा, एक तो आपके पास बड़ी डिस्क हो जाएगी, है ना भाई, सिस्टम को आप ऐसे मान सकते हो, एक तो टू ए साइड की बड़ी डिस्क है, है ना, मतलब बड़ी प्लेट है, और एक छोटी प्लेट है, इसकी डेंसिटी प्लस सिग्मा मान लेते हैं, इसकी डेंसिटी माइनस सिग्मा मान लेते हैं। तो I one plus I two दोनों हो जाएंगे, ये हो जाएगा M one two A square by six plus M two A square by six, ठीक है। तो अब इसमें एम वन एम टू की वैल्यू पुट करनी है, तो एम वन एम टू क्या हो जाएगा मेरे पास, देखो वैल्यू पुट करते हैं, तो एम वन को मैं यहाँ लिख लेता हूँ sigma into two A square, sigma की वैल्यू क्या है मेरे पास, M by three A square two A square, तो ये हो जाएगा फोर बाई थ्री एम। इसी तरह से एम टू की वैल्यू निकालूंगा तो एम टू की वैल्यू क्या आएगी, एम टू की वैल्यू जाएगी minus sigma, density minus negative आएगी ना इसकी, इंटू ए स्क्वायर, तो ये हो जाएगा माइनस का एम बाई थ्री, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे अपन, तो ये आ जाएगा Four by six A square, M one की वैल्यू है फोर बाई थ्री एम, ठीक है, plus one by six A square, M two की वैल्यू है एम बाई थ्री माइनस में, तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास, ये हो जाएगा सिक्सटीन बाई एटीन, है ना। तो ये हो जाएगा, यहाँ से सॉल्व करेंगे अपन इसको तो ये हो जाएगा एम ए स्क्वायर तो बाहर आ जाएगा, इधर बच जाएगा मेरे पास forty six by eight, forty eight, sixteen by forty eight minus one by eighteen, तो fifteen by fifteen by sorry eighteen आएगा, फोर्टी एट नहीं, तो ये फिफ्टीन बाई एटीन आ जाएगा, fifteen by eighteen M A square, मतलब कि सॉल्व करेंगे तो five by six M A square, five by six हो जाएगा मेरे पास फोर्थ ऑप्शन में। ओके, तो फिर बाद में थोड़ा सा कैलकुलेशन वाला पार्ट है, बाकी आपका आंसर इससे बन रहा है। ओके, तो जब भी ये कट करने वाले क्वेश्चन आते हैं हमेशा आपको क्या यूज करना होता है बेटा, आपको यूज करना होता है नेगेटिव मास कंसेप्ट। इसमें कोई कंफ्यूजन तो इसका सॉल्यूशन नोट करें, है ना। आगे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 23 पे। तो 23 पे आते हैं। 23 में आपको बोला है कि तीन यूनिफॉर्म रॉड है, है ना, जो कि एक्स वाई और जेड एक्सिस के अलोंग है, एक्स वाई और जेड एक्सिस के अलोंग। तो इन तीनों रॉड को इस तरह से आपने अरेंज किया हुआ है। तो देखो हर एक का मास क्या है, एम एल एम एल और ये भी क्या है एम एल। तो इसमें देखो जेड एक्सिस के अबाउट ही आपको इनर्शिया बताना है, आपकी एक्सिस जो है वो ऐसे निकल रही है ना। तो इस केस में इसका तो इनर्शिया जीरो हो जाएगा, खाली दो एक्सिस बचेगी। तो इन दोनों रॉड का आएगा, एक्स वाले का भी आएगा M L square by three और वाई वाले का भी आएगा M L square by three, तीसरी का आ जाएगा जीरो। तो ये आपका नेट इनर्शिया आएगा two M L square by three, क्योंकि जो एक्सिस है वो जेड वाली एक्सिस के अलोंग रॉड के अलोंग है, तो उसका खुद का तो जीरो हो गया। रॉड अगर एक्सिस के अलोंग जाए तो इनर्शिया जीरो आता है। और इन दोनों के लिए एक्सिस किस तरह से, इसे परपेंडिकुलर देखो, तो इस एक्सिस के अबाउट इसका भी M L square by three और इसका भी M L square by three. Okay, अगला आता है ट्वेंटी फोर्थ। ट्वेंटी फोर्थ में बोला है कि किसी भी रिजिड ऑब्जेक्ट के लिए आपको ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम की कंडीशन क्या होती है, summation of F net zero होना चाहिए, मतलब टोटल एक्सटर्नल फोर्स का एडिशन जीरो हो, और टोटल टॉर्क जो है वो जीरो होना चाहिए, है ना, रोटेशनल इक्विलिब्रियम के लिए या ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम के लिए। तो मतलब सही बात है कि जितने भी एक्सटर्नल टॉर्क हैं वो जीरो होने चाहिए, तो ये तो कंडीशन होती ही है, है ना, तो असर्शन तो सही है। रीजन की बात करते हैं, दो इक्वल और अपोजिट फोर्स अगर किसी एक ऑब्जेक्ट पे लगे तो ऑब्जेक्ट जो है वो, है ना, इक्विलिब्रियम में रहता है, ऐसा ये बोल रहा है। लेकिन ये जरूरी नहीं है भाई, आपने केवल कंडीशन में क्या बोला है, इक्वल और अपोजिट, है ना। तो इक्वल वैल्यू के दो फोर्स अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट पे अलग-अलग पॉइंट पे लगा दूं, है ना, तो देखो ये दोनों फोर्स, फोर्स वाला इफेक्ट तो कैंसिल कर देंगे, लेकिन ये टॉर्क तो क्रिएट करेंगे ना।
है ना। याद करो ऐसा कहाँ होता है, जब हम डाइपोल पढ़ते हैं, एक प्लस चार्ज और एक माइनस चार्ज, इलेक्ट्रिक फील्ड में आप इसको रखते हो, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से इस पे क्या लगता है, प्लस का क्यू ई, इस पे क्या लगता है, अपोजिट डायरेक्शन में क्यू ई। तो देखो इनके फोर्स वाले इफेक्ट तो कैंसिल होते हैं, लेकिन इनका एक टॉर्क भी तो क्रिएट होता है। पढ़ते ना आप इलेक्ट्रिक फील्ड में इस पर टॉर्क लगता है पी क्रॉस ई। तो इसी तरह से यहाँ पे जब दो फोर्स इक्वल और अपोजिट वैल्यू के हो लेकिन उनकी लाइन ऑफ एक्शन अलग अलग हो, जैसे यहाँ पे है और यहाँ पे भी है, तो इनका टॉर्क क्रिएट होता है। इसका मतलब यहाँ टॉर्क तो आएगा, तो ये रीजन जो है वो गलत हो जाएगा, है ना भाई। ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम बोल सकते हैं पर रोटेशनल वाला नहीं बोल सकते। तो इसका मतलब यहाँ पे आपका थर्ड हो गया 124 में। अगला आता है 125 क्वेश्चन। आपको ये बोला है कि एक सेंटीमीटर रेडियस का एक बुलबुला है जो कि दूसरे 2 सेंटीमीटर रेडियस के बुलबुले के अंदर आपने बनाया ऐसे, है ना। तो एक की रेडियस तो क्या है 2, आर वन कितना है 1। तो इसमें देखो यहाँ कितना है प्रेशर पी नॉट, यहाँ पी वन और यहाँ पी टू। अभी बोल रहे हैं कि इसके अंदर जो प्रेशर है ना पी टू, आपको एक ऐसा रेडियस बनाओ कि उस रेडियस के अंदर का जो प्रेशर आए वो और ये पी टू बराबर आ जाए, है ना। तो आर कितना आना चाहिए, तो देखो पी बराबर पी टू बोला है, पी कितना हो जाएगा पी नॉट प्लस बबल है ना इसलिए फोर्टी बाई are आएगा। पी टू कितना रहेगा P naught plus P one forty by R, है ना। पी वन तो रहेगा फोर्टी बाई are to, है ना। फिर उसमें forty by R two R one और जोड़ दो तो पी नॉट से पी नॉट कट जाएगा, तो ये रहेगा वन अपॉन are बराबर one upon R one plus one upon R two. तो इससे आर आ जाएगा R one R two upon R one plus, तो वन टू वन प्लस टू, तो टू बाई थ्री यानी कि पॉइंट सिक्स सेवन सेंटीमीटर। तो ये तो सेंटीमीटर में आया ना, इसको मीटर में कन्वर्ट करोगे तो zero point zero six seven zero six seven metre, ये आपका आंसर बन गया। तो आपका आंसर हो जाएगा इसका थर्ड ऑप्शन। ओके, 25 का थर्ड के बाद अगला आता है 26। 26 की बात करते हैं। 26 में आपको बोल रहे हैं कि एक लेक है ना, उस लेक की बॉटम से एक बबल आता है और वो डबल बड़ा हो जाता है, मतलब इसकी रेडियस अगर यहाँ आर माने तो यहाँ टू are हो जाती है। और ये बोला है कि टेम्परेचर कांस्टेंट है एयर का, तो इसका मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट का मतलब क्या हो जाएगा, पी वन we one बराबर पी टू we to, है ना। पी वन कितना हो जाएगा मेरे पास, पी वन इनिशियल है P naught plus rho G D, D इसकी डेप्थ में मान लेता हूँ मान लो, है ना, रो जी एच मान लो या डी मान लो, एच मान लेते चलो, ठीक है, और we one, we one आ जाएगा मेरे पास four by three pi R cube. P two क्या आएगा, पी टू आएगा केवल पी नॉट, ये आ जाएगा फोर बाई थ्री पाई, और रेडियस डबल हुई ना तो यहाँ टू आर क्यूब आ जाएगा। भाई गैस का प्रेशर, गैस का वॉल्यूम, गैस का वॉल्यूम कितना होगा, जितना बुलबुले का वॉल्यूम होगा, है ना। तो अब देखो ये तो कटेगा, तो ये रहेगा P naught plus rho g H बराबर एट पी नॉट, ठीक है। तो रो जी एच कितना है आपके पास, सेवन पी नॉट, तो इसका मतलब रो जी एच। अब इन्होंने ये बोला है कि जो पी नॉट है ना उसको आप कैपिटल एच हाइट वाटर की अगर होती, मतलब पानी की कैपिटल एच हाइट का जो कॉलम होता उसके प्रेशर के बराबर मान लो। और इधर भी क्या है, इधर भी तो आपने पानी लिया हुआ है ना भाई, ये तो झील में भी तो पानी होता है, तो ये रोजी से रोजी तो कट जाएगा, तो आपके पास स्मॉल एच कितना हो जाएगा, सेवन एच। सेवन एच का मतलब कि थर्ड ऑप्शन है, इसमें कोई कंफ्यूजन। 126 आ गया। फिर आता है 127 में दो ए बी तार हैं जिनके मटेरियल सेम है ना, सेम मटेरियल है, ए की लेंथ एल और डायमीटर रेडियस आर है या डायमीटर आर है, और बी की लेंथ ट्वेल्व और रेडियस, अ, डायमीटर टू आर है। सेम फोर्स के द्वारा आप इनको खींचते हो, सेम फोर्स लगा के आपने इनको स्ट्रेच करवाया। ए और बी में एक्सटेंशन का रेशियो बताना था। देखो फोर्स क्या होता है, A Y upon L delta L, आपको एक्सटेंशन बताना, डेल्टा एल क्या हो जाएगा, F L upon A Y. तो एफ, तो इसमें देखो एफ एल एरिया क्या हो जाएगा, पाई डायमीटर का square by two by four, pi R square होता है ना, तो डायमीटर स्क्वायर बाई फोर हो गया वाई। तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ delta L is directly proportional to one upon D square. Okay, अब आपको डायमीटर के और लेंथ भी दे रखी है, तो लेंथ भी आएगी ना साथ में, तो लेंथ अपॉन डी स्क्वायर ये दिया हुआ है। तो delta L A delta L B, अब इनकी लेंथ क्या दे रखी है आपको, एल और टू एल है ना, ये तो एज इट इज आ गया, और डायमीटर का स्क्वायर करना है तो इधर आ जाएगा मेरे पास, इसका तो कितना है आर और इसका कितना है आर बाई टू, और स्क्वायर भी करना है, ठीक है। तो ये आ गया मेरे पास, ये तो कटेगा, ये आ जाएगा वन बाई एट, तो मेरा आंसर आ जाएगा one by eight, first option one twenty seven में। इसमें कोई कंफ्यूजन, वन ट्वेंटी सेवन का फर्स्ट आ रहा अपना। फिर अगला आता है वन ट्वेंटी एट।
128 में आपको एक तार की लेंथ L1 दिया हुआ है, टेंशन T1 दिया हुआ है, दूसरे तार की लेंथ L2 है जब उसका टेंशन T2 है तो, है ना। तो देखो ओरिजिनल लेंथ में मान लेता हूँ L रही होगी, आपने T1 tension इस पे अप्लाई किया है ना, आपने जब T1 tension apply किया तो तार की लेंथ कितनी हो गई, T1 tension लगाने के बाद लेंथ हो जाएगी L1। इसी तरह से आपने फोर्स T2 लगाया, मतलब फोर्स बढ़ाया होगा, आपने बढ़ा के F2 कर दिया, ये F1 जो कि T1 के इक्वल ही होना चाहिए, इधर F2 जो है वो T2 के इक्वल है, तो उस केस में लेंथ कितनी है, L2 है। अब हमें पता है कि नेचुरल लेंथ पूछा है, F बराबर क्या होता है, A Y upon L delta L, तो T1 कितना हो जाएगा, A Y upon L, L one minus L. दूसरा T2 के लिए इक्वेशन बना लो, ए वाई अपॉन एल। अब दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दो तो ये तो कट जाएगा आपके पास, क्रॉस मल्टीप्लाई करने से क्या आएगा, T one L two minus L, T two L one minus L. Solve करोगे तो T one L two minus T two L one, T two minus, minus T two plus T one L, तो एल क्या आ जाएगा मेरे पास, T one L two minus T two L one upon T one minus T two. तो क्या है ऐसा ऑप्शन, ऐसा ऑप्शन नहीं है ना, तो कोई बात नहीं, इसमें से माइनस कॉमन ले लो ना, तो T two minus T one उधर भी आ जाएगा, आपका मैच कर रहा थर्ड ऑप्शन, ठीक है। तो आपका थर्ड ऑप्शन मैच कर जाएगा। इसमें से दोनों ऊपर से मा-, नीचे से माइनस कॉमन ले लो तो ये टर्म आगे आ जाएगी, इधर ये वाली टर्म आगे आ जाएगी, ठीक है। तो आपका थर्ड ऑप्शन मैच कर जाएगा 28 में। फिर उसका आता है 29। 29 में आपको बोला है कि सेम मटेरियल और लेंथ, परंतु डायमीटर जो इनके अलग अलग है, ठीक है, उनको सेम फोर्स आप खींच रहे हो तो पर यूनिट लेंथ में कितनी एनर्जी आएगी। देखो पर यूनिट लेंथ में जो एनर्जी आती है ना you by we, उसकी वैल्यू होती है half, uh, stress square upon two Y, है ना। तो इसको ऐसे लिख देता हूं मैं, stress square upon two Y. Stress कितना हो जाएगा इस केस में, अब आप देखो स्ट्रेस यहाँ पे आपका होता है फोर्स बाय एरिया का स्क्वायर अपॉन टू वाई, तो ये फोर्स में क्या आता है, डायमीटर आता है ना, तो डायमीटर का स्क्वायर और फिर उसका भी स्क्वायर यानी कि वन अपॉन डी की पावर फोर आ रहा है, ठीक है। अब डायमीटर का रेशियो वन टू दिया हुआ है, तो आपका एनर्जी का रेशियो क्या रहेगा, U one by U two, ये हो जाएगा D two by डी वन की पावर फोर यानी कि टू बाई वन की पावर फोर यानी कितना हो जाएगा सिक्सटीन एस टू वन। ये मेरा फोर्थ आंसर आ गया इसका वन ट्वेंटी नाइन का। तो वन ट्वेंटी नाइन का फोर्थ ऑप्शन, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर आता है वन थर्टी। वन थर्टी में आपको बोला है कि एक कंटेनर है, उसमें बॉटम में होल किया हुआ है, ठीक है, और उस होल में से पानी निकल रहा है। टोटल यहाँ पे प्रेशर कितना है, वो है थ्री एटीएम। तो सबसे पहले तो ये देखो कि जो पानी है उसकी हाइट कितनी रही होगी, थ्री एटीएम प्रेशर आ जाए, एच हाइट मान लेते हैं। तो पी क्या आएगा, पी आएगा P naught plus rho g H, ये थ्री एटीएम के बराबर दिया हुआ है, उसमें से वन एटीएम तो ये होता है। इसका मतलब लिक्विड की वजह से कितना प्रेशर आया, देखो एक एटीएम तो पानी एटमोस्फेयर खुद डालता है, टोटल थ्री आ रहा है, मतलब पानी की वजह से कितना प्रेशर आया, मतलब पानी की वजह से आया रो जी एच बराबर टू एटीएम, है ना। तो रो की value ten to the power three, G ten, H two, ten to the power five, तो एच कितना आ गया ट्वेंटी। फिर वेलोसिटी क्या आता है, root two G H, two G कितना है टेन, एच कितना है ट्वेंटी, तो रूट फोर हंड्रेड आ गया अपना आंसर। रूट फोर हंड्रेड यानी कि अपना आंसर आ गया फर्स्ट ऑप्शन वन थर्टी में। वन थर्टी वन में बात करते हैं, ये बोल रहे हैं कि एक साइफन है, उसमें वन पॉइंट फाइव ग्राम पर सीसी जो है वो लिक्विड भरा हुआ है डेंसिटी का, है ना। तो आपको पी और एस के प्रेशर बताना है। देखो क्वेश्चन दिखने में टफ है लेकिन है बहुत इजी। पी एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में तो पी का प्रेशर कितना होगा, पी नॉट. एस भी एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में प्रेशर कितना होगा, पी नॉट. दोनों ही जब पॉइंट एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में है तो दोनों का प्रेशर पी नॉट होगा, तो इनका डिफरेंस क्या हो गया, जीरो। दोनों का प्रेशर सेम है इसका मतलब। फिर अगला आता है कि सर्कुलर मोशन करते हुए ऑब्जेक्ट का जो नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन है वो क्या करता है। देखो दो तरह के कंपोनेंट होते हैं, ये अगर पार्टिकल है और ये इसकी वेलोसिटी इस तरफ है ना, तो एक तो वो एक्सेलरेशन होता है जो इसी की डायरेक्शन में होता है, मतलब डायरेक्शन में हो सकता है, अपोजिट भी हो सकता है, कहने का मतलब टेंजेंशियल होता है। ये टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हमेशा स्पीड कम ज्यादा करता है, या तो कम करता है ज्यादा करता है, फिलहाल बढ़ा रहा है, उल्टा होता तो कम करता। एक और एक्सेलरेशन का कंपोनेंट आता है जो कि रेडियल होता है, मतलब कि टुवर्ड्स द सेंटर होता है, जिसको अपन सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन या नॉर्मल एक्सेलरेशन या रेडियल एक्सेलरेशन बोल देते हैं। तो ध्यान रखना इस कंपोनेंट का जो काम होता है ना वो हमेशा डायरेक्शन चेंज करना होता है। याद रखना दो परपेंडिकुलर क्वांटिटी कभी भी एक दूसरे की वैल्यू को अफेक्ट नहीं करती, मतलब कि ये जो रेडियल एक्सेलरेशन है स्पीड की वैल्यू को कम ज्यादा नहीं कर पाएगा, बट वेलोसिटी की डायरेक्शन जरूर चेंज करता है। तो ये क्या करता है, डायरेक्शन चेंज करता है। 132 में आपका आंसर हो जाएगा सेकेंड। अगला आता है 133। 133 में बोल रहे हैं कि एक जो स्मूथ स्फीयर है वो हॉरिजॉन्टल वॉल पे मोशन करता हुआ टू आई माइनस जे से ये मोशन कर रहा है और दीवार वाई जेड प्लेन में। वाई जेड प्लेन में होने का मतलब जो देखो दीवार जो है ना वो इस तरह से वाई जेड प्लेन में है, है ना। इसका मतलब ये हुआ बेटा z और y तो ये रहा, मतलब x डायरेक्शन जो है ना वो आपकी आ जाएगी इधर या इधर, है ना। मतलब जो x डायरेक्शन है ना वो आपकी आ जाएगी दीवार से परपेंडिकुलर, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है ना, दीवार अगर yz प्लेन में है तो x डायरेक्शन क्या होगी, परपेंडिकुलर। ये तो बात समझ में आ गई। अब x डायरेक्शन में ध्यान रखना, अब जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट है ना वो तो चेंज होगा, पैरेलल कंपोनेंट चेंज नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि पैरेलल कंपोनेंट चेंज करने के लिए आपको चाहिए टेंजेंशियल फोर्स। टेंजेंशियल फोर्स यहाँ केवल फ्रिक्शन हो सकता था, बट जैसे बोला ना स्मूथ स्फीयर, तो टेंजेंशियल फोर्स जीरो हो गया, मतलब कि जो पैरेलल कंपोनेंट है दीवार के पैरेलल कंपोनेंट वो तो अफेक्ट नहीं होगा, तो पैरेलल कंपोनेंट तो माइनस जे के पी आएगा। लेकिन जब ऑब्जेक्ट टकरा रहा है तो वो पहले इधर आ रहा है टू आई के, है ना, वो इसका एक्स कंपोनेंट, तो पलटेगा तो ये वी, वी से पलटेगा। तो ध्यान रखना ई जो होता है ना वो लाइन ऑफ इंपैक्ट के अलोंग होता है। लाइन ऑफ इंपैक्ट हमेशा प्लेन के परपेंडिकुलर होती है, मतलब एक्स एक्सिस के अलोंग होती है। तो वी का मतलब क्या होता है, ई का मतलब क्या होता है, separation speed by approach speed. लेकिन ये कौन सी डायरेक्शन लगेगा, केवल एक्स डायरेक्शन में। ध्यान रखना यहाँ पे लाइन ऑफ इंपैक्ट जो है वो क्या है, लाइन ऑफ इंपैक्ट जो है वो एक्स डायरेक्शन है, है ना। तो भाई यही तो है लाइन ऑफ इंपैक्ट, इधर और इधर। तो इसका मतलब सेपरेशन स्पीड कौन है, वी एक्स। अप्रोच स्पीड कितनी थी, टू। ए की वैल्यू क्या है, वन बाई टू। तो वी एक्स कितना आ जाएगा, वी एक्स आ जाएगा वन। ये तो खाली वैल्यू, डायरेक्शन क्या आएगी, पहले आई कैप में आ रहा तो माइनस आई कैप में जाएगा, तो मेरा आंसर हो गया थर्ड, है ना। वी एक्स तो है माइनस वन आई कैप और वी वाई जो है वो एज इट इज रहेगा। दीवार के टेंजेंशियल डायरेक्शन में कोई भी वेलोसिटी या दीवार की पैरेलल कोई वेलोसिटी है तो वो चेंज नहीं होगी। मतलब अगर यहाँ कोई के कंपोनेंट भी होता ना तो वो भी एज इट इज आता, ठीक है। अगला आ रहा है वन थर्टी फोर में एक ऑब्जेक्ट वेरिएबल वेलोसिटी से मोशन कर रहा है, आपको बताना है कि कितना डिस्प्लेसमेंट कवर करने के बाद ये कांस्टेंट आएगा, है ना। तो देखो सिंपल सी बात है, अपन इसका ग्राफ बनाते हैं, ओमेगा टी ग्राफ, है ना। इसमें आपको ओमेगा की वैल्यू दी हुई अल्फा माइनस बीटा थी, इसका मतलब ये वैल्यू ऐसा आएगी, टी बराबर जीरो पे एस टी अल्फा है और अल्फा बाई बीटा टाइम बाद ये क्या हो जाएगा, वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। अब देखो ओमेगा टी ग्राफ जो है वो लीनियर आ रहा है, तो इसका एरिया किसको रिप्रेजेंट करेगा, डिस्प्लेसमेंट को। तो यहाँ डेल्टा थीटा हो जाएगा एरिया, क्या हो जाएगा, हाफ बेस हाइट, ट्राइंगल बन गया ना, alpha square upon two beta. ये आ गया मेरा फर्स्ट ऑप्शन, है ना। दूसरा तरीका इंटीग्रेशन वाला है, पर वो कोई मतलब नहीं, आप ओमेगा टी ग्राफ बनाओ, सिंपल सी इक्वेशन, लीनियर इक्वेशन बन रही है, ओमेगा टी ग्राफ का एरिया डेल्टा थीटा होता है, बहुत आसानी से हो जाएगा, है ना। वन थर्टी फाइव, वन थर्टी फाइव बोल रहे हैं कि एक लड़का झूले पे बैठ के झूल रहा है, तो उसका ऑसिलेशन टाइम पीरियड जो है वो टी है, ये बच्चा यहाँ बैठा हुआ है, ठीक है। फिर ये बोल रहे हैं कि कुछ टाइम बाद ये बच्चा जो है वो इस झूले पे खड़ा हो जाता है, तो देखो पहले इसका जो लेंथ था ना वो ये थी, अब जो इसकी एल डैश आएगी ना वो एक्चुअली सेंटर ऑफ मास तक ही लेनी है, तो सेंटर ऑफ मास थोड़ा ऊपर हो जाएगा ना, बच्चा खड़ा हो गया इसलिए। तो इस केस में एल डैश जो है वो लेस देन एल है, और हमें पता है टी बराबर two pi root L by G होता है, तो इसका मतलब T dash less than T है, मतलब स्लो टाइम पीरियड कम हो जाएगा, मतलब ऑसिलेशन जल्दी हो जाएंगे। तो अब जो नया टाइम पीरियड आएगा वो टी से कम आएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन? 135 में आपका आंसर हो गया लेस देन टी। ओके, फिर आगे बढ़ते हैं अपन अपने सेक्शन पी पे। यहाँ तो कोई कंफ्यूजन बेटा? अगला आता है सेक्शन बी। सेक्शन बी में आपको देखो पहला क्वेश्चन बहुत आसान दिया हुआ है, आपको सिंपल हार्मोनिक मोशन की इक्वेशन दी और आपसे टाइम पीरियड पूछा है। तो देखो टी का जो मल्टीपल होता है वो क्या होता है, ओमेगा। ये टी का मल्टीपल है, यानी कि pi by two hundred that's omega. तो ओमेगा को मैं क्या लिखता हूँ, टू पाई बाय टी। तो टी कितना हो जाएगा मेरे पास, four pi by hundred pi, यानी कि ये आ जाएगा मेरे पास point zero four second. Thirty six का फर्स्ट। आपको अगला 137 में देखो आपको एक एम मास का ए क्रॉस सेक्शन एरिया का एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक है जो कि रो डेंसिटी के लिक्विड में तैर रहा है। आपको बताना है कि इसके वर्टिकल ऑसिलेशन का टाइम टी हो तो टी कितना आएगा। देखो समझना इसको ध्यान से। ये ऑब्जेक्ट मान लो इस तरह से तैर रहा था कि इसकी टोटल लेंथ मान लेते हैं अपन एल है, है ना, और उसमें से लिक्विड में कितना हिस्सा डूबा हुआ था, ये इतना लिक्विड भरा हुआ है ना, तो लिक्विड में डूबा हुआ था एच, ये अपन मान लेते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब अभी जो बॉयंट फोर्स लग रहा है वो किसको बैलेंस कर रहा है, एमजी को बैलेंस कर रहा है ना। तो बॉयंट फोर्स कितना लगेगा, H into area sigma liquid की डेंसिटी मान लेते हैं, sigma into immersed volume into G बराबर एम इंटू जी, ठीक है। फिर हमने इसको थोड़ा सा और अंदर डुबो दिया लिक्विड में, तो मैंने इसको लिक्विड के अंदर थोड़ा सा और पुश किया। कितना पुश किया मैंने, एक्स पुश कर दिया, और ये एच पहले से ही पुश था, अंदर ही था, अभी इतना डूब गया। तो देखो अब इसमें बॉयंट फोर्स बढ़ जाएगा क्योंकि ये डूबा हुआ हिस्सा बढ़ रहा है, एमजी अभी भी नीचे लग रहा है। तो देखो है ना, अब इसमें नेट फोर्स कैसे निकालोगे आप, F B dash minus M G. F B dash क्या हो जाएगा, sigma H plus X into A into G minus M G. अब देखो sigma H A G sigma A G X minus of M G, ये तो कट जाएंगे आपस में उस रिलेशन की वजह से। तो मेरे पास जो नेट फोर्स आ रहा है वो आ रहा है एक्स पे डिपेंडेंट। क्या आ रहा है बेटा मेरे पास net force, sigma A G X, इसको हम बोलेंगे फोर्स कांस्टेंट। अब टाइम पीरियड ऑफ एसएचएम क्या होता है, टी बराबर two pi root M by K, M by K और के का मतलब फोर्स कांस्टेंट कितना दिया हुआ है, सिग्मा ए जी, ये मेरे पास टाइम पीरियड का फॉर्मूला आ रहा है। तो time period one upon root A पे डिपेंड कर रहा है, तो ये तो गलत हो गया है ना। अपने पास ये एम भी डायरेक्ट सिंगल ये रूट के ऊपर ही आ रहा है, माइनस पावर तो आएगी नहीं। तो अपने पास रो पे डिपेंडेंसी कैसे आ रही, T proportional to one upon root sigma, मतलब कि T square is directly proportional to one upon sigma. Sigma मतलब रो, इन्होंने लिक्विड डेंसिटी रो बोला है ना, तो मेरे पास आंसर आ जाएगा फर्स्ट ऑप्शन 137 का फर्स्ट। कोई कंफ्यूजन इसमें? फिर अगला आता है 138, बंद ऑर्गन पाइप के लिए अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, है ना। तो बिल्कुल सही बात है, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है, one upon four L V by four L, और वी होता है gamma R T by M. तो इस केस में फ्रीक्वेंसी जो है वो टेम्परेचर पे डिपेंडेंट है, टेम्परेचर बढ़ाने पे स्पीड बढ़ेगी, इस वजह से फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, तो और इसका रीजन भी सही दिया हुआ है, है ना। तो आपका 138 का आंसर हो जाएगा फर्स्ट, कि करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ये, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर अगला आता है 139। 139 बोल रहे हैं कि क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में स्टैंडिंग वेव बनती है, बिल्कुल सही बात है, बनती है, है ना। In a closed organ pipe closed at one end only odd harmonic are present, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे जो रेशियो आता है फ्रीक्वेंसी का 1 3 5 7 9 इस तरह से आता है। Third, the harmonic which are present in a pipe open at both end are odd harmonic only. अभी बोल रहे हैं कि खुले पाइप में केवल ऑड हार्मोनिक आते हैं, गलत बात है, खुले पाइप में ऑड भी आते हैं और इवन भी आते हैं, 1 2 3 4 इस तरह का रेशियो आता है, तो ये हो गया गलत, आपका हो जाएगा इसमें ये गलत। कौन से करेक्ट हैं, तो 1 और 2 करेक्ट है, 139 का क्या हो जाएगा अपना थर्ड ऑप्शन, ठीक है। फिर अगला आता है 140। 140 में बोल रहे हैं कि एक मैकेनिकल वेव जो है वो रेयरर से डेंसर में जाती है। देखो रेयरर से डेंसर का मतलब हो जाएगा, अपन स्पीड वाइज बात करते हैं तो जो भी डेंसर मीडियम होता है ना उसमें हमेशा स्पीड कम होती है, है ना। तो रेयरर से डेंसर जाने का मतलब क्या होता है, स्पीड घटना। स्पीड घटना इसका मतलब ऑब्वियस बात है लैम्डा भी घटेगा, क्योंकि एफ कभी चेंज नहीं होता है। एफ जो है ध्यान रखना, एफ तो कांस्टेंट ही रहता है। एफ जो है वो सोर्स, जैसे मैं बोल रहा हूँ तो मेरी आवाज की फ्रीक्वेंसी फिक्स है, आगे चाहे मीडियम चेंज हो, हवा रहे, पानी रहे, टेम्परेचर कम ज्यादा हो, कुछ भी हो, स्पीड और लैम्डा एडजस्ट करेंगे अपने आप को, फ्रीक्वेंसी एडजस्ट नहीं करेगी कभी। फ्रीक्वेंसी जो मैं बोल रहा हूँ फिक्स है, ठीक है। तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी कोई चेंज नहीं होगा और स्पीड, स्पीड तो घटेगी ना क्योंकि आप डेंसर में जा रहे हो, और वेवलेंथ भी घटेगी, तो आपका ये आंसर आ जाएगा इसमें ये इधर, तो P Q Q sorry R Q Q है ना, तो आर क्यू क्यू मेरा आंसर आ गया थर्ड आंसर 140 में। ओके, 141 में ये बोल रहे हैं कि कार जो है वो एक हिल की तरफ जा रही है, पहाड़ी की तरफ, 30 की स्पीड से, उसका ड्राइवर एक हॉर्न बजाता है और वापस रिफ्लेक्ट हो जाता है साउंड, तो उसको ड्राइवर को खुद कितना साउंड ऑब्जर्व होगा। तो देखो ये तो हो गया दीवार, ये हो गई एक गाड़ी, तो गाड़ी की फ्रीक्वेंसी अगर एफ है तो जब ये फ्रीक्वेंसी यहाँ पहुंचेगी तो दीवार को फील, फील होगी एफ वन। अब इसे मान लो दीवार, जो दीवार सुनेगी वही दीवार रिफ्लेक्ट करेगी। इसे मान लो दीवार की जगह एक रुका हुआ ऑब्जर्वर मान लो, तो रुका हुआ ऑब्जर्वर जो होता वो कितना सुनता फिर, तो ये सुनता एफ वन बराबर एफ, ये इधर आ रहा है और ये साउंड भी इधर ही जा रहा है, F C minus V O upon C minus V S. अब इस केस में ओ कौन है, ओ मतलब ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर कौन है, वॉल, और सोर्स कौन है, ये, ठीक है। तो अब इसमें एफ ऑब्जर्वर तो रुका हुआ है, सोर्स उसी स्पीड डायरेक्शन में चल रहा है, साउंड की डायरेक्शन तो प्लस में आएगी वेलोसिटी, तो ये तो आ जाएगा F C upon C minus V, F one आ गया। फिर जब यही फ्रीक्वेंसी वापस पलटेगी, अब देखो दीवार जो है ना वो फ्रीक्वेंसी पलटाएगी, अब भाई साउंड पलटेगा ना तो ये एफ वन फ्रीक्वेंसी जो दीवार सुनता है उसी को दीवार रिफ्लेक्ट करता है, दीवार ने एफ वन सुना तो एफ वन ही पलटेगा। तो उसके बाद ये फ्रीक्वेंसी जो है अब वो इसके अंदर जो ड्राइवर बैठा ना वो सुन रहा है, ठीक है। तो इस ड्राइवर को फ्रीक्वेंसी कितनी सुनाई देगी हमसे ये पूछा गया है, है ना। तो ये इसने मान लिया एफ टू सुनी होगी, तो एफ टू, अब दोबारा डॉपलर लगा दो, एक बार तो डॉपलर लगाया अपन ने सोर्स से दीवार, अब दीवार से वापस ड्राइवर की तरफ डॉपलर लगाओगे तो एफ टू बराबर एफ वन, फॉर्मूला तो वही है ना, C minus V O C minus V S. अब बताओ ऑब्जर्वर कौन है, ये ड्राइवर ऑब्जर्वर है, और ड्राइवर किधर जा रहा है, we speed से जा रहा है। तो ड्राइवर जो है, अब एफ वन की वैल्यू क्या आई थी अपने पास, F C upon C minus V, और ये कितना आएगा सी। ऑब्जर्वर कौन है सेकंड केस में, ड्राइवर को ऑब्जर्वर मानना है, तो ये चल रहा है साउंड के अपोजिट, साउंड तो यूँ आ रहा है ना दीवार से, ये अपोजिट चल रहा है साउंड के, साउंड ऐसे आ रहा है, ऑब्जर्वर ऐसे चल रहा है। और सोर्स कौन है, दीवार, ध्यान रखना रिफ्लेक्टेड साउंड का सोर्स दीवार है जो कि रुका हुआ है। तो ये कितना आ जाएगा, सी से सी कटेगा इधर से, ये आ जाएगा F C plus V upon C minus V. आप चाहो तो इसको याद भी रख सकते हो बेटा, इसको याद है ना वो डायरेक्ट कर लेगा इसको। तो एफ टू कितना हो जाएगा, F C plus V C minus V, solve करेंगे तो कितना आएगा इधर। अच्छा वैसे एक दिमाग ही लगाए अपन कि दोनों बार फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी ना, देखो इतना और करने की जरूरत नहीं, खाली इतना याद रखो सोर्स दीवार के पास जा रहा है फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, फिर दूसरे केस में ऑब्जर्वर सोर्स की तरफ जा रहा है तो भी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, दोनों बार फ्रीक्वेंसी बढ़ के आएगी ना। तो बढ़ने वाला ऑप्शन 600, ऑलरेडी 600 से बढ़ने वाला ऑप्शन तो एक ही दिया हुआ मुझे 720, और वैल्यू पुट करोगे तो भी आ जाएगा आपके पास 600, है ना, 330 प्लस 30 अपॉन 330 माइनस 30, तो इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर हो जाएगा 720, थर्ड ऑप्शन। ओके, इसमें कोई कंफ्यूजन? इसका आता है 142। 142 बोल रहे हैं कि किस टेम्परेचर पे सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट स्केल जो है वो सेम रीडिंग दिखाते हैं। तो सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट हमेशा माइनस फोर्टी पे सेम रीडिंग दिखाते हैं, पता है ना आपको सेंटीग्रेड का वैल्यू क्या होता है, सी अपॉन हंड्रेड बराबर F minus thirty two upon two one two, है ना। तो टू वन टू ये टू वन टू। अब यहाँ वैल्यू पुट कर दो, एक्स मान लो, two one two minus thirty two होता है तो वन एटी आता है बेसिकली, है ना। इधर भी C minus zero hundred minus zero होता है, ठीक है। तो F minus thirty two, X, F की जगह एक्स रख देंगे तो x minus thirty two by one eighty, तो एक्स सॉल्व करने पे कितना आता है माइनस ऑफ फोर्टी, ये आ गया वन फोर्टी टू में। वन थर्टी थ्री में आपको बोला है कि एक सिलेंड्रिकल पिस्टन में गैस भरी हुई है और आपने बोला है कि अपन इस गैस को गर्म कर रहे हैं, तो दाएं यानी कि राइट साइड वाले पिस्टन का क्या होगा। देखो गैस को गर्म करोगे ना तो क्या होगा, गैस को गर्म करोगे तो इसमें गैस के मॉलिक्यूल ज़्यादा स्पीड से मूव करेंगे, तो ज़्यादा हीट करेंगे तो प्रेशर बढ़ जाएगा। तो गर्म करने की वजह से क्या होगा, प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा, फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है ये एफ वन और ये एफ टू। तो एफ वन जो है उस पे फोर्स हो जाएगा पी वन इंटू एरिया, तो एफ वन जो होगा वो पी इंटू ए और एफ टू ए वन और एफ टू क्या होगा पी इंटू ए टू। अब हमें पता है कि ये ए वन एरिया बड़ा है, ए टू एरिया छोटा सा ही है, तो इसका मतलब हमें पता है एफ नेट क्या हो जाएगा F one minus F two, F one कितना हो जाएगा P A one minus A two. अब इसकी वजह से नेट फोर्स जो है वो इधर लगेगा बाहर की तरफ, तो इसका मतलब जो पिस्टन है राइट साइड का वो किस तरफ जाएगा, राइट साइड में ही जाएगा। ओके, अगला आता है one forty four, T one T two के बीच में कोई इंजन का वर्क कर रहा है, उसकी एफिशिएंसी ईटा है। आप दोनों के टेम्परेचर डबल कर देते हो तो देखो ईटा क्या हो जाएगा one minus T two by T one, eta dash क्या हो जाएगा one minus twice of T two twice of T one, तो टू से टू तो वापस कट जाएगा ना, तो ये बचा हुआ क्या आ जाएगा वापस ईटा ही आ जाएगा। सेम आंसर आ गया आपका वन फोर्टी फोर का। बल्क मॉडुलस जो है आइसो आ, ये आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए आपको बल्क मॉडुलस बताना है, तो हमें पता है आइसोथर्मल के लिए बल्क मॉडुलस जो होता है वो, इसका बल्क मॉडुलस का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है minus of dP dV by V, तो minus of V dP by dV. और आइसोथर्मल के लिए ग्राफ का स्लोप डीपी बाई डीवी मतलब स्लोप होता है, आइसोथर्मल प्रोसेस में ग्राफ का स्लोप होता है minus of P by V, तो ये कट के आ जाएगा प्लस पी, प्लस पी मेरा आंसर आ गया ये। और वैसे भी साउंड का जो फॉर्मूला यूज करते थे जो न्यूटन ने बताया था, उसमें उसने बोला था कि साउंड की जो प्रोसेस होती है ना वो आइसोथर्मल होती है, ये न्यूटन ने बताया था जो कि गलत था, बाद में लेप्लेस ने करेक्शन किया था। तो साउंड का जो फॉर्मूला था ना root of B by rho, तो न्यूटन ने इस फॉर्मूला को बी की जगह पी पुट करके पी बाई रो पुट किया था, जो कि बाद में गलत निकला था। बाद में लेप्लेस ने इसमें करेक्शन दिया था कि ये एडियाबैटिक प्रोसेस होती है, तो बाद में जो सही फॉर्मूला आया था वो ये आया था इसका।
ओके, अगला आता है 145 और 146। 146 में कार्नो इंजन है जो कि इन दो टेम्परेचर पे वर्क कर रहा है और इतनी हीट एब्जॉर्ब करता है, तो कितना वर्क आएगा। तो देखो Q1 आपको दिया हुआ है, Q2 जो रिलीज होता है वो W आपसे वर्क पूछा है। तो एफिशिएंसी क्या होता है, एफिशिएंसी होता है work by Q1 1 minus T two by T one, दोनों फॉर्मूला होते हैं। वर्क आपसे पूछा है Q1 कितना दिया हुआ है, 6 किलो कैलोरी, ठीक है। तो इस केस में आपका आंसर हो जाएगा 1 माइनस ये कितना हो जाएगा 273 प्लस 127 और 273 प्लस 227, तो हो जाएगा 1 माइनस फोर हंड्रेड बाई फाइव हंड्रेड बराबर two by five, sorry one mine, ये आ जाएगा आपके पास वन बाई फाइव, है ना। तो सिक्स, तो मेरा आंसर आ जाएगा 1.2 किलो कैलोरी। तो 1.2 किलो कैलोरी आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। किलो कैलोरी में आपसे पूछा गया 146 का आंसर हो गया आपका सेकेंड। फिर आता है 147। 147 में ये बोल रहे हैं कि आपने कोई गैस मिक्सचर काम में लिया, उसमें आपको साउंड की स्पीड बतानी है। तो देखो पहले M1 कितना दिया हुआ है, मास ऑफ हाइड्रोजन कितना आएगा टू, बाद में M2 कितना आएगा। देखो ऑक्सीजन है टू पार्ट और सॉरी हाइड्रोजन तो है तीन पार्ट और दो पार्ट ऑक्सीजन, तो three into hydrogen two into mass of oxygen और टोटल पार्ट कितने हो जाएंगे थ्री प्लस टू। ये तरीका होता है सॉल्व करने का, जितने पार्ट और हाइड्रोजन है जितने पार्ट ऑक्सीजन है उन सबको जोड़ दो फिर नीचे। तो ये कितना हो जाएगा मोलर मास हाइड्रोजन का ये टू, इसका कितना हो जाएगा थर्टी टू, तीन प्लस दो ये आ जाएगा फोर्टीन। और गामा दोनों के सेम होता है, देखो आपने दोनों डायटमिक गैस मिले ना तो गामा चेंज नहीं होगा इस दौरान। तो वी का फॉर्मूला क्या होता है आपके पास, gamma R T by M. Gamma तो दोनों डायटमिक गैस मिले इसलिए गामा को कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, direct V inversely proportional to root M आ जाएगा। इसका मतलब आपने देखो मास को बढ़ाया है तो स्पीड घटेगी, घटने वाला ऑप्शन आपका यही है V by root seven. Root seven क्यों, क्योंकि आपका रेशियो में इनवर्स में आ रहा है ना, तो ये आपका आ जाएगा V one by V two बराबर पहले का टू में आ रहा है रूट और बाद का आ रहा है फोर्टीन में, तो इसको सॉल्व करोगे आपका आंसर आ जाएगा V by root seven. One forty seven का फोर्थ हो गया। वन फोर्टी एट की दो मास आपको दिए हुए ए और बी, और इनमें आपको temperature T one T two है, है ना। तो आपको बताना है कि सेम टेम्परेचर दिया हुआ है टी वन टी टू, इसमें भी टी वन इसमें भी टी टू, सेम रेट से हीट फ्लो हो, मतलब कि हीट करंट दोनों की सेम होनी चाहिए। हीट करंट सेम है होनी चाहिए, इसका मतलब कि डेल्टा टी वन, भाई हीट करंट का फॉर्मूला क्या होता है, डेल्टा टी बाई आर होता है, है ना। तो इस केस में इधर हो जाएगा T one minus T two one upon K L by A one, इधर भी आ जाएगा T one minus T two one upon K two L by A two, ये खत्म, एल से एल खत्म, तो क्या है आपके पास के वन ए वन बराबर के टू ए टू, तो के वन ए वन बराबर K two A two, second answer आ गया वन फोर्टी एट का टू। फिर अगला आएगा वन फोर्टी नाइन। वन फोर्टी नाइन बोल रहे हैं कि लेक के जस्ट नीचे, मतलब कि आइस जो बन जाती है ना लेक में, उसके आइस की सरफेस के जस्ट नीचे टेम्परेचर क्या रहेगा। तो देखो बाहर टेम्परेचर तो कुछ भी नेगेटिव में हो सकता है, लेकिन जहां आइस और वाटर इस जगह जहां मिलेंगे वहां टेम्परेचर पक्का जीरो रहेगा। आइस की टेम्परेचर में वेरिएशन देखो, आइस की टॉप सरफेस का टेम्परेचर नेगेटिव है जो कि एटमॉस्फेयर के बराबर रहेगा, आइस की बॉटम सरफेस जीरो पर रहेगी, जहां पानी और आइस कॉन्टेक्ट में हो तो जीरो पे रहेगा ना, तो आपका आंसर हो गया इसका जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, जस्ट बिलो है ना, यहाँ लिखा हुआ है just below the lower surface of ice layer. अगला आता है किसी भी कलर का, शाइनिंग ब्राइट स्टार का जो कलर होता है, देखो इसके लिए सिंपल से आपका जो थर्मल रेडिएशन का नेचर होता है उसके हिसाब से हम बात करते हैं। एक पर्टिकुलर वेवलेंथ ऐसी आती है जिसपे आपका ई लैम्डा मैक्सिमम हो जाता है, और ये लैम्डा एम जो है ना उसका फॉर्मूला होता है बी बाई टी, मतलब जितना जिस तारे का टेम्परेचर ज्यादा होगा उसका जो कलर है वो उस हिसाब से डिसाइड होता है। ठीक है, तो ये कलर जो है वो किसके इंडिकेशन होता है, उसके टेम्परेचर का। जैसे मान लो ब्लू तारा है तो ब्लू तारे का लैम्डा कम होता है ना, ब्लू लाइट की वेवलेंथ कम होती है, तो ध्यान रखना ब्लू तारे का टेम्परेचर जो है वो ज्यादा होता है कंपेयर टू रेड स्टार। आप इसे देख लो कि रेड विबग्योर जो सीरीज होती है उसके हिसाब से अगर हम देखें तो जिस कलर का लैम्डा ज्यादा टेम्परेचर उसका कम होगा, मतलब ब्लू स्टार जो है वो रेड स्टार की तुलना में, कंपैरिजन में ज्यादा टेम्परेचर रखता है। ओके, तो ये इस तरह से आपका यहाँ पे जो आपका दंगल का फर्स्ट टेस्ट था वो कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों ने पेपर अच्छे से कंप्लीट किया होगा। जो भी आपके डाउट्स रहे हैं इस दौरान पेपर में उनको यहाँ से समझें और उन टॉपिक्स को साथ के साथ कवर करते रहें। ओके बच्चों, thank you, all the best.